हेलो दोस्तों, मैं हूँ रजनी पटेल और मेरे channel DIY craft and easy food में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए ब्रेड स्नैक्स recipe लेकर आई हूँ, जो बहुत ही मज़ेदार है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। इसे आप बच्चों की Tiffin में भी रख सकते हैं। तो चलिए हम अपनी ब्रेड स्नैक्स recipe बनाते हैं। हम एक बड़ा सा बाउल लेंगे, उसमें एक कटोरी सूजी डालें, एक कटोरी दही डालें, जो कि ताज़ी होनी चाहिए, खट्टी नहीं। शिमला मिर्च डालें एक एक प्याज डालें, एक टमाटर डालें, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर डालें, आधा चम्मच नमक डालें, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालें, आधा चम्मच शक्कर डालें, कटी हुई धनिया पत्ती डालें। सभी को अच्छी तरह से मिलाएं। पेस्ट में थोड़ा थोड़ा करके आधा कटोरी पानी डालें। पेस्ट को पतला ना करें, हल्का सा गाढ़ा रहने दें। इसको अच्छी तरह से मिक्स करके स्मूथ सा पेस्ट बना लें और पेस्ट को 10 मिनट के लिए रेस्ट करने रख दें। अब हम ब्रेड पे लगाने के लिए चटपटी सॉस तैयार करेंगे। आधा चम्मच शेजवान चटनी, एक तिहाई कटोरी टमाटो सॉस, दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। हम एक पैकेट ब्रेड स्लाइस लेंगे। सभी ब्रेड स्लाइस पर अच्छी तरह से सॉस लगा लें। दस मिनट बाद देखिए हमारा सूजी का बैटर एकदम तैयार है। देखिए सूजी अच्छी तरह से फूल गई है। गैस ऑन करके उस पर तवा चढ़ाएं। तवा नॉन स्टिक होना चाहिए। एक चम्मच मक्खन डालें, दो चम्मच तेल डालें। ब्रेड पर सूजी का पेस्ट लगाएं। जिस साइड पर हमने सूजी का पेस्ट लगाया है उस साइड को तवे पर डालें। सभी ब्रेड पे पेस्ट लगाकर तवे पर सेंकें। धीमी आंच पर दो मिनट तक ढककर पकाएं।
ब्रेड को पलटकर अच्छी तरह सेंक लें। सभी ब्रेड को इसी तरह सेंक लें। बची हुई ब्रेड को भी हम इसी तरह सेंक लेंगे। जब आपको कुछ अच्छा खाने का मन करे तो इसे आप आसानी से बना सकते हैं। है ना मज़ेदार रेसिपी? मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। बेल आइकन भी दबा दीजिए जिससे मेरी आने वाली क्राफ्ट और रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मेरी रेसिपी ये कैसी लगी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। धन्यवाद।